सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए आज का हमारा सेशन स्टार्ट करते हैं। बताइए सबसे पहले तो स्वाधीनता पुरस्कार ये किस देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? बांग्लादेश का है। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन इसका हेडक्वार्टर बताओ। कुआलालंपुर मलेशिया में है और इसके प्रेसिडेंट है पॉल एरिक। और आपको बता दूं बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन जो स्विस ओपन सुपर 300 हुआ था उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीता था विक्टर एक्सेलसेन ने, जो कि डेनमार्क के बैडमिंटन प्लेयर है। वुमेन सिंगल टाइटल जीता था कैरोलिन मारिन ने, जो कि स्पेन की प्लेयर है। इसमें पीवी सिंधु ने सिल्वर मेडल जीता था। फिर बताइए सुपर 75 स्कॉलरशिप योजना ये शुरू की थी अभी जम्मू कश्मीर ने। और आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 जो आया था उसमें भारत 121वें स्थान पर रहा था। टॉप पे कौन सा देश था? सिंगापुर। अच्छा, उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री का नाम बताइए। पुष्कर सिंह धामी है, ये नाम याद रखना। इनसे पहले तीरथ सिंह रावत थे। अब बताइए नागरिक प्रदर्शन सूचकांक 2020 में टॉप पे कौन सा शहर रहा? तो देखो 10 लाख से ज्यादा आबादी में बात करेंगे तो इंदौर टॉप पे है, और 10 लाख से कम आबादी में न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन। तो ये इंडेक्स कौन सा है? म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स की बात करी हमने। अभी स्मार्ट सिटी इंडेक्स आया था उसमें इंदौर और सूरत टॉप पे था। बताइए फिलीपींस की कैपिटल क्या है? मनीला है। मनीला में आपको वैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर भी मिल जाएगा। फिलीपींस की करेंसी पीसो है। प्रेसिडेंट है रोड्रिगो दुतर्ते। और राजदूत कौन है वहां पे? कौन भारतीय राजदूत हैं? शंभू एस कुमारन है। विश्व का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य, प्लेटिपस एक स्तनधारी जीव है, तो ये कहाँ पे खोला गया? ऑस्ट्रेलिया में। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। और अभी इसके सेवेंटी सिक्स्थ सेशन के लिए किसे अध्यक्ष चुना गया है? अब्दुल्ला शाहिद को, जो कि मालदीव के विदेश मंत्री है। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से आपको याद होगा इसने 2023 को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया था। ट्राइफेड के एमडी कौन है? वैसे ट्राइफेड की फुल फॉर्म क्या है बताओ बताओ। Tribal cooperative marketing development federation of India. Managing director Pravir Krishna है। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइस देखिए इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर Unacademy पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी फ्री क्लासेस। तो Unacademy की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी Unacademy पर, जहां पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और Unacademy की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और Unacademy पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं।
आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें Unacademy पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है CRACKEXAM10 यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सब का बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। तो बताइए वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 3 मार्च को। इसकी थीम थी forest and livelihood sustaining people and planet. फिर बताइए वर्ल्ड हियरिंग डे कब होता है? तो 3 मार्च को होता है। इसकी थीम थी hearing care for all, screen rehabilitate communicate. World civil defence day कब होता है? 1 मार्च को होता है। इसकी थीम थी strong civil protection to preserve the national economy. और जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? 1 मार्च को। इसकी थीम थी एंड इनइक्वलिटीज। फिर बताइए नेशनल साइंस डे कब होता है? 28 फरवरी को होता है, राष्ट्र विज्ञान दिवस। इसकी क्या थीम थी? Future of science and technology and innovation, impact on education, skills and work. अब बताइए अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे कब होता है? 21 फरवरी को होता है। और राष्ट्रीय महिला दिवस आप जानते हो 13 फरवरी को मनाते हैं। एक वर्ल्ड रेडियो डे कब मनाते हैं बताओ बताओ? वो भी 13 फरवरी को ही मनाते हैं। उसकी थीम थी इस बार की न्यू वर्ल्ड न्यू रेडियो। राष्ट्र उत्पादकता का दिवस प्रोडक्टिविटी डे 12 फरवरी को होता है। और विश्व दलहन दिवस होता है 10 फरवरी को, जिसकी थीम थी nutrition seeds for a sustaining future. तो अब पुराने महीने के Current Affairs को हम लोग रिवाइज करेंगे। फिर बताइए वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? 14वें स्थान पर रहा है और इसमें टॉप पर रहा था इंडोनेशिया। इसको जारी किया था चैरिटी एंड फाउंडेशन ने। फिर बताइए किसने गैलफ्रेड चैलेंज चेस का खिताब जीता था? डी गुकेश ने, भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर हैं ये, विश्व में तीसरे सबसे युवा आप कहोगे इनको। अच्छा, सिक्सटी एट्थ नंबर के ग्रैंड मास्टर हैं हमारे कौन? अर्जुन कल्याण, जो कि तमिलनाडु से हैं। और भारत में पहली बार चेस एकेडमी कहाँ पे खोली जाएगी? भुवनेश्वर में, याद रखना। फिर बताइए अंतर्राष्ट्रीय परिवार परीक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 16 जून को, यानी कि इंटरनेशनल फैमिली रेमिटेंस डे। इसकी थीम थी recovery and resilience through digital and inclusion. एक इंटरनेशनल फैमिली डे भी होता है जो 15 मई को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी फैमिलीज एंड न्यू टेक्नोलॉजीज। फिर बताइए किस राज्य सरकार ने युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान को शुरू किया था? मध्य प्रदेश ने। और अगर मैं आपसे पूछूं एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में कौन सा राज्य टॉप पर रहा था, तो मध्य प्रदेश आंसर होगा। फिर बताइए किस राज्य सरकार ने 50 साल या उससे ज्यादा आयु के वृक्षों को विरासत वृक्ष का दर्जा दिया, तो आंसर होगा महाराष्ट्र ने। इसी तरह से हरियाणा ने एक प्राणवायु देवता पेंशन को शुरू किया था, याद होगा आपको। उसमें पिचहत्तर वर्ष से ज्यादा आयु के जो वृक्ष हैं उनकी देखभाल के लिए पच्चीस सौ रुपये देगी सरकार। और बताइए किसने ऑपरेशन ओलिविया को शुरू किया था, तो आंसर होगा इंडियन कोस्ट गार्ड ने, जिसके डायरेक्टर जनरल हैं कृष्ण स्वामी नटराजन। और इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डायरेक्टर जनरल कौन बनी थी? नुपुर कुलश्रेष्ठ। एक्चुअली में ये जो ऑपरेशन है उड़ीसा में जो ऑलिव रिडले जो कछुए होते हैं उनकी रक्षा के लिए होता है ये ऑपरेशन। बताइए आईसीसी ने किस भारतीय खिलाड़ी को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में अभी शामिल किया था और इस तरह से ये सातवें भारतीय बने थे, नाम है वीनू माकंड। और इस तरह से टोटल सात भारतीय अभी आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल हो चुके हैं। सातवें तो ये बन, सातवें तो ये बन गए। अगर पूछेंगे इनसे पहले के छह कौन-कौन शामिल हो चुके हैं, बिशन सिंह बेदी, कपिल देव, सुनील गावस्कर, अनिल कुंबले, राहुल द्रविड़ और सचिन लास्ट टाइम हुए थे और अभी वीनू माकंड हो गए। फिर बताइए वर्ष 2032 में जो ओलंपिक गेम्स होंगे, याद रखना समर ओलंपिक की बात चल रही है, वो कहाँ पे होंगे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होंगे। और अभी वर्तमान में जो आपके ओलंपिक हो रहे हैं 2021 में, वो भी समर ओलंपिक है। एक्चुअल में होने तो 2020 में थे, लेकिन आप जानते हो कोविड के कारण अब हो रहे हैं, ये टोक्यो ओलंपिक में हो रहे हैं। इसके बाद 2024 में होंगे पेरिस में, 2028 में होंगे लॉस एंजलिस में, 2032 वाले होंगे कहाँ पे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लुजैन स्विट्जरलैंड में है और इसके अध्यक्ष थॉमस बाक। चलिए आपके लिए एक प्रश्न बनता है, इंटरनेशनल ओलंपिक डे कब मनाया जाता है? बताइए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। फिर बताइए किसे internet mobile association of India के शिकायत निवारण बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया? ए के सीकरी को। और में मेडिसिन फ्रॉम स्काई परियोजना लागू करने के लिए अभी किसने समझौता किया था? फ्लिपकार्ट ने किया था तेलंगाना सरकार के साथ। फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, इसके सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं। तो बताइए किसने होम इन द वर्ल्ड नाम की बुक को लिखा है? तो अमर्त्य सेन ने लिखा है। आप जानते हो ना, इन्हें अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला था कब? 1998 में। उसके एक साल बाद इनको भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न भी मिल चुका था। और अमर्त्य सेन से एक अवार्ड अभी इनको मिला था, सोशल साइंस कैटेगरी में प्रिंसेस ऑफ ऑस्ट्रियन गॉड सम्मान मिला था इनको। फिर बताइए विश्व रक्तदाता दिवस वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 14 जून को। और 14 जून को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 14 जून को जन्मदिन होता है कार्ल लैंडस्टेनर का, जिन्होंने ब्लड ग्रुप की खोज की थी। और इस बार जो मेजबान देश होस्ट कंट्री रहा है वो इटली। फिर बताइए किस बैंक ने घर घर राशन कार्यक्रम को शुरू किया? तो आंसर होगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने, जिसका जिसके सीईओ वी वैद्यनाथन है, हेडक्वार्टर मुंबई में है। अंकटाड के महासचिव किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा रेबेका ग्रिन्सपेन को। ये यहाँ पे नियुक्त होने वाली पहली महिला है। अंकटाड मतलब होता है United Nation Conference on Trade and Development, जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में। बताइए किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कोरोना बाल कल्याण योजना की घोषणा की? तो आंसर होगा Rajasthan ने। और एनविजन ये किस अंतरिक्ष एजेंसी का मिशन है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी का। बेसिकली एक ऑर्बिटल मिशन है ये, जिसमें ये शुक्र ग्रह यानी कि वीनस जो प्लेनेट है उसके चक्कर लगाएगा, मतलब उसकी स्टडी करने के लिए है। 2030 में इसको लॉन्च किया जाएगा। यूरोपियन स्पेस एजेंसी का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको पेरिस में। बताइए जीएसटी काउंसिल की चौवालीसवीं बैठक में ब्लैक फंगस की दवा जिसका नाम है एम्फोटेरिसिन बी, उस पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाने का निर्णय लिया गया था? तो आंसर होगा जीरो परसेंट। अच्छा, जीएसटी काउंसिल की अध्यक्षता कौन करता है? तो फाइनेंस मिनिस्टर जो वर्तमान में निर्मला सीतारमन है। अच्छा, ब्लैक फंगस को बोलते क्या है? इसका टेक्निकल नाम क्या है? म्यूकोरमाइकोसिस। और व्हाइट फंगस को क्या बोलते हैं? कैंडिडियासिस। बताइए किस संस्थान के प्रोफेसर ने विस्फोट प्रतिरोधी हेलमेट के लिए एनएसजी पुरस्कार जीता था? तो आईआईटी रुड़की के प्रोफेसर हैं जिनका नाम है शैलेश गोविंद। फिर बताइए विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस ये कब मनाया गया? 15 जून को मनाया गया। 15 जून को हमने ग्लोबल विंड डे भी मनाया था। वैसे इस दिवस की थीम क्या रही? न्याय तक पहुंच, एक्सेस टू जस्टिस। एक आपको याद होगा international day of older person भी होता है जो हम हर साल 1 अक्टूबर को मनाते हैं। अच्छा बताइए तो टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले दूसरे भारतीय गोल्फर कौन बने? तो आंसर होगा उदयन माने। पहली थी अदिति अशोक। टोक्यो ओलंपिक से आपको याद रखना है ना, तो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद रख लो। एक तो टोक्यो ओलंपिक में उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक किसे बनाया गया है? दो जने हैं, एक तो हमारे हॉकी टीम के कैप्टन मनप्रीत सिंह और हमारी बॉक्सर एमसी मैरी कॉम। जबकि समापन समारोह में कौन है? पहलवान बजरंग पुनिया। और वहीं अगर बात करेंगे टोक्यो पैरालंपिक की तो मरियप्पन थंगावेलु ध्वजवाहक हैं या हाई जंपर हैं। फिर बताइए किसने 2021 स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता को जीता है? तो जेला एवांट गॉर्डन है, ये अफ्रीकी अमेरिकी है, मात्र 14 साल की इनकी उम्र है। स्पेलिंग की प्रतियोगिताएं होती हैं ये। बताइए द प्रेगनेंसी बाइबल नाम की बुक की किसने लिखा है? करीना कपूर खान ने लिखा है। और राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस अंग्रेजी में बोलेंगे तो नेशनल फिश फार्मर्स डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 10 जुलाई को, जुलाई को। और बताइए हमारे डेयरी विकास मंत्री या पशुपालन मंत्री, मत्स्य पालन मंत्री कौन है? तो पुरुषोत्तम है। पशुपालन कौन करते हैं? पुरुष करते हैं कि महिलाएं करती हैं?
क्योंकि जो पशु होते हैं ना वो बहुत ढीठ किस्म के होते हैं, बोलते हैं यहाँ जाते वहाँ, तो उनको संभालने के लिए हमें एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जिसकी शारीरिक शक्ति ज़्यादा हो। तो महिलाओं में शारीरिक शक्ति ज़्यादा होती है या पुरुषों में? अब आप ही बता दो, तो पुरुष इसका आंसर होगा। ऐसे ही हमने याद किया था। फिर अगला प्रश्न क्या है? फेडरल बैंक के एमडी सीईओ फिर से कौन बन जाएंगे? श्याम श्रीनिवासन, और 2024 तक बने रहेंगे। अब ये हेडक्वार्टर फेडरल बैंक आपको मिलेगा केरल में। इसकी टैगलाइन क्या होती है? Your perfect banking partner. अभी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 Q3 रैंकिंग आई है और इसमें टॉप से फिर से रहा जापान, लेकिन भारत की रैंक इस बार 90 कर दी गई है। इससे पहले आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स आया था, उसके अनुसार भारत 61 नंबर पे था और टॉप पे जर्मनी था। बताइए टोक्यो ओलंपिक के लिए पहले भारतीय जूरी के रूप में गया पवन सिंह को। और उसी तरह से आपको याद होगा अशोक कुमार का नाम टोक्यो ओलंपिक में कुश्ती में अंपायरिंग करने वाले एकमात्र भारतीय हैं ये। स्वीडन के प्रधानमंत्री फिर से चुने गए कौन? स्टीफन लॉफवेन। स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम है, करेंसी है स्वीडिश क्रोना। आपको याद होगा एक इंडेक्स आया था ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, जिसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। उसमें टॉप पे स्वीडन ही था, भारत उसमें 87 नंबर पे था। एक गेहूं की भालिया किस्म है जिसको जीआई टैग मिल चुका था, 2011 में मिल चुका था। ये बताना है किस राज्य की है। अब ये न्यूज़ में थी क्योंकि केंद्र सरकार ने ये जो गेहूं की किस्म है भालिया, इसको केन्या और श्रीलंका को निर्यात करना शुरू कर दिया। ये गुजरात की है, 2011 में इसको जीआई टैग मिला था। और जीआई टैग कितने सालों के लिए वैलिड होता है? तो 10 सालों के लिए। बताइए भारत में अमेरिकी राजदूत कौन बन गए हैं? एरिक गॉर्सेटी। और वहाँ पे हमारे राजदूत का नाम क्या है? तरनजीत सिंह संधू। अब बताइए किस मंत्रालय ने स्पर्श एकीकृत एकीकृत प्रणाली को शुरू किया? तो आंसर होगा रक्षा मंत्रालय ने। स्पर्श का मतलब हो गया सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन रक्षा। और किस राज्य को भारतीय रेलवे के मानचित्र में शामिल किया गया? मणिपुर। अभी राज्य में पहली यात्री ट्रेन का परीक्षण किया गया यहाँ पे। और काले चावल को जीआई टैग मिला था कुछ समय पहले, वो मणिपुर के ही है। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करा करें, इसे शेयर ज़रूर किया करें अपने दोस्तों के साथ में, अपने ग्रुप में, जो भी मतलब आपका स्टडी ग्रुप हो गया, व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, या अगर टेलीग्राम यूज़ करते हैं तो वहाँ पे इन वीडियोस को शेयर ज़रूर करें। आप कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाना और देखना कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।